हेलो एवरीवन, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो jharkhand की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध होंगे। और दोस्तों, आज के जो क्वेश्चन होंगे वो jharkhand के जो इतिहास, प्रागैतिहासिक काल, पाषाण युग, बौद्ध धर्म, जैन धर्म से संबंधित क्वेश्चन होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, पहला सवाल है, jharkhand की कौन सी जनजातियों ने प्रथम लोह कर्म का काम शुरू किया था? दोस्तों, jharkhand की कौन सी जनजातियों ने लोह कर्म यानी कि जो लोहे का, लोहे के औजार बनाने का काम किसने शुरू किया था? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? असुर और बिरजिया। दोस्तों, jharkhand की असुर और बिरजिया जनजाति के लोगों ने सबसे पहले jharkhand में लोह कर्म का काम शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर टू, jharkhand की सबसे प्राचीन जनजाति किसे मानी जाती है? jharkhand की सबसे प्राचीन जनजाति, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू, असुर जनजाति, jharkhand की सबसे प्राचीन जनजाति। क्वेश्चन नंबर थ्री, jharkhand में ताम्रपाषाण संस्कृति का केंद्र बिंदु था। ताम्रपाषाण संस्कृति यानी कि जो उस तांबा, तांबा और पाषाण के औजार जिस वक्त प्रयोग किए जाते थे उसका केंद्र बिंदु कौन सा था? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सिंहभूम। दोस्तों, सिंहभूम में अभी भी सिंहभूम से तांबा निकाला जाता है, तो इसको याद रखिएगा कि यही ताम्र और पाषाण संस्कृति का केंद्र बिंदु था। क्वेश्चन नंबर चार, jharkhand के किस स्थान से उनचास तांबे के खानों के अवशेष मिले हैं? उनचास तांबे के खानों के अवशेष कहाँ से मिले हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बारह गंडा। बारह गंडा कहाँ पर स्थित है? हजारीबाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, jharkhand के किस स्थान से पुरातात्विक काल के चित्र, अंतरिक्ष नक्षत्र, अंतरिक्ष यान आदि प्राप्त हुए हैं? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। jharkhand के किस स्थान से पुरातात्विक काल के चित्र मिले हैं? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसको। दोस्तों, इसको हजारीबाग में स्थित है और यहाँ से की गुफाओं से हमें क्या क्या चित्र मिले हैं? अंतरिक्ष का चित्र मिला है, नक्षत्र का, अंतरिक्ष यान का भी चित्र यहाँ के आदि मानव द्वारा बनाया गया था गुफाओं में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, jharkhand के किस स्थान से पुरातात्विक काल के आखेट चित्र प्राप्त हुए हैं जिसमें हिरण, भैंसा आदि पशुओं के चित्र हैं? आखेट चित्र मतलब शिकार के चित्र जिसमें हिरण, भैंसा आदि पशुओं का चित्र है। तो ये कहाँ पर स्थान मिला है, किस स्थान में? भवनाथपुर में मिला है ये चीज, आखेट का चित्र भवनाथपुर गढ़वा जिला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सात, jharkhand के किस स्थान से प्रागैतिहासिक कांसे का प्याला प्राप्त हुआ है? दोस्तों ऐसे सवाल अक्सर पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा कि प्रागैतिहासिक कांसे का प्याला कहाँ से प्राप्त हुआ है? लोहरदगा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jharkhand के किस स्थान से पाषाणकालीन मानव द्वारा निर्मित पत्थर के औजार मिले हैं? पाषाणकालीन मानव द्वारा निर्मित पत्थर के औजार मिले हैं, तो ये हजारीबाग में। हजारीबाग के इसको से बहुत सारे आदि मानव, पाषाणकालीन मानव के ये चित्र मतलब पहचान मिले हैं, उसमें से पाषाण का निर्मित पत्थर के औजार मिला है, चित्र गुफाओं से चित्र भी मिले हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस स्थान से प्रागैतिहासिक काल की गुफाएं एवं दुर्लभ शैल चित्र प्राप्त हुए हैं? किस स्थान से प्रागैतिहासिक काल की गुफाएं एवं दुर्लभ शैल चित्र प्राप्त हुए हैं? शैल चित्र यानी कि चट्टानों में बनाए गए चित्र, तो कहाँ से? भवनाथपुर से। और यहाँ से किस किस प्रकार के चित्र मिले हैं? पशुओं के, आखेट के चित्र मिले हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, jharkhand के किस स्थान से कब्रगाह के अवशेष प्राप्त हुए हैं? कब्रगाह के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? लुपुंगड़ी से। यह भी इम्पोर्टेंट है, लुपुंगड़ी से कब्रगाह के अवशेष मिले हैं। उसके बाद जैन धर्म से संबंधित कुछ सवालों को देखते हैं। jharkhand का कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है? तो चारों ऑप्शन में से कौन सही होगा? हनुमांड गांव। हनुमांड गांव जैन धर्म के लिए, जैन धर्म से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बारह, पारसनाथ पहाड़ी किस धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल है? दोस्तों पारसनाथ, पारसनाथ पहाड़ी कहाँ स्थित है? गिरिडीह में, और ये जैन धर्म का पवित्र तीर्थ स्थल माना जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, पारसनाथ पहाड़ी कहाँ स्थित है? सही उत्तर गिरिडीह में। क्वेश्चन नंबर दोस्तों पहाड़ पारसनाथ पहाड़ी कहाँ स्थित है? गिरिडीह में। और ये पारसनाथ पहाड़ी के अंतर्गत जो संवेद शिखर है ये jharkhand की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पैंसठ मीटर लगभग। सड़क किन्हें कहा जाता है? तो सिंहभूम के प्रारंभिक निवासी जो जैन धर्म को मानते हैं। दोस्तों सड़क किन्हें कहा जाता है? सिंहभूम एरिया के जो प्राचीन निवासी जो पहले जैन धर्म मानते थे उनको श्रावक कहा जाता था। श्रावक, श्रावक धीरे धीरे इसका अपभ्रंश होके इन्हें सड़क कहा जाने लगा, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जैन धर्म के कितने तीर्थंकरों ने पारसनाथ पहाड़ी पर निर्वाण प्राप्त किया? जैन धर्म के कितने, कितने तीर्थंकरों ने निर्वाण प्राप्त किया? बीस।
दोस्तों, निर्वाण प्राप्त करना मतलब यहाँ आकर उन्होंने अपना देह को त्याग दिया था और कुल 20 तीर्थंकरों ने पारसनाथ पहाड़ी पर निर्वाण प्राप्त किया था। 16 नंबर, पारसनाथ पहाड़ी पर निर्वाण प्राप्त करने वाले अंतिम जैन तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ। दोस्तों, पार्श्वनाथ और इन्हीं के नाम पर पारसनाथ पहाड़ी का नाम पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, jharkhand के किस स्थान से नौ सर्प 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 छत्रयुक्त जैन तीर्थंकरों की प्रतिमा है? नौ सर्प छत्रयुक्त मतलब जैन तीर्थंकर जो बैठे हुए हैं और उसके ऊपर नौ सांप के छत्रक बनाए हुए हैं। तो ऐसी मूर्ति कहाँ से मिली है? कलुहा पहाड़ से। कलुहा पहाड़ चतरा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अठारह, jharkhand के किस स्थल में जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित अनेकों मूर्तियों के अवशेष मिले हैं? तो कलुआ पहाड़ चतरा में स्थित है, जो जैन धर्म के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। और दोस्तों, कलुआ पहाड़ से जैन धर्म के अलावा बौद्ध धर्म और शैव धर्म से संबंधित अवशेष भी मिले हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पलामू के किस स्थान से जैन धर्म के पूजा स्थल प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही उत्तर क्या है? हनुमान गांव। इसको याद रखिएगा, हनुमान गांव पलामू जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जैन धर्म से संबंधित स्थल बेनुसागर कहाँ स्थित है? बेनुसागर कहाँ स्थित है? तो ये सिंहभूम में स्थित है, इसको याद रखिएगा, जैन बेनुसागर सिंहभूम में स्थित है। इसके बाद बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ सवालों को देखते हैं। jharkhand के बौद्ध धर्म, पहला सवाल मतलब इक्कीसवां नंबर है, jharkhand के दियापुर दालमी नामक स्थान से बौद्ध स्मारक प्राप्त हुए हैं, यह स्थान किस जिले में अवस्थित है? दोस्तों, बौद्ध धर्म के दृष्टिकोण से दियापुर दालमी नामक जो स्थान है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। यह स्थान कहाँ पर स्थित है? धनबाद में, और यहाँ से बुद्ध की मूर्ति प्राप्त हुई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, धनबाद के करुआ ग्राम से बौद्ध धर्म से संबंधित कौन सा स्मारक पाया गया है? बौद्ध स्तूप पाया गया है करुआ ग्राम से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, खूंटी के बेलवादाग नामक स्थल से बौद्ध धर्म से संबंधित कौन से अवशेष प्राप्त हुए हैं? बेलवादाग में बौद्ध विहार मिला है। यहाँ से प्राप्त ईंट सांची के स्तूप में प्रयुक्त ईंट के समान है। कटुंगा ग्राम से बुद्ध की मूर्ति मिली है और यह स्थान कहाँ स्थित है? रेलवे बानो रेलवे स्टेशन के सामने गुमला में। कटुंगा ग्राम से बुद्ध की मूर्ति मिली है, तो इसका स्थान आपको याद रखना है, कटुंगा ग्राम बानो में स्थित है, बानो रेलवे स्टेशन के सामने सिमडेगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बौद्ध धर्म से संबंधित देवी तारा देवी की मूर्ति कहाँ से मिली है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सवाल अक्सर पूछा जाता है। बौद्ध धर्म से संबंधित देवी तारा देवी की मूर्ति कहाँ से मिली है? ईचागढ़ से, सरायकेला खरसावां में स्थित है Ichagarh. Question number twenty six, Fahien द्वारा हजारीबाग में पाया गया कौन सा बौद्ध विहार का उल्लेख किया गया है? सीतागढ़ा पहाड़। क्वेश्चन नंबर 27, jharkhand के किस स्थान से भगवान बुद्ध की चार आकृतियों वाली एक स्तूप मिली है? jharkhand के किस स्थान से भगवान बुद्ध की चार आकृतियों वाली एक स्तूप मिली है? सीतागढ़ा पहाड़ हजारीबाग से। सीतागढ़ा पहाड़ फाहियान द्वारा सीतागढ़ा पहाड़ के बारे में उल्लेख भी किया गया है, इसको भी याद रखिएगा, सीतागढ़ा पहाड़। क्वेश्चन नंबर 26, बंगाल के पाल शासकों के शासन के समय jharkhand में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय विकसित हुआ था? यह भी पूछा जाता है अक्सर। वज्रयान शाखा विकसित हुआ था पाल वंश के शासकों के दौरान। क्वेश्चन नंबर 27, धनबाद का प्रसिद्ध बौद्ध स्थल दालमी किस नदी के किनारे अवस्थित है? प्रसिद्ध बौद्ध स्थल दालमी दामोदर नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 28, jharkhand में धनबाद के निकट बुधपुर में कौन सा मंदिर निर्मित है? बुद्धेश्वर मंदिर। Question number 29, question number 29 में क्या है? जमशेदपुर के निकट कौन से गांव से बुद्ध की मूर्ति प्राप्त हुई है? जमशेदपुर के निकट कौन से गांव से बुद्ध की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो पटमदा गांव से। क्वेश्चन नंबर 30, गोहलमारा से बौद्ध धर्म से संबंधित कौन सा अवशेष प्राप्त हुआ है? बुद्ध की खंडित मूर्ति। बुद्ध की खंडित मूर्ति। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आए होंगे। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।